मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है तो देखिए मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों को यह मैंने कैब बनानी बताई थी तो यह देखिए यहाँ पे यह इतनी बन चुकी थी और इसमें मैंने यह एक पॉमपम लगा दिया है तो मैंने कहा था कि नेक्ट वीडियो में मैं अगले पार्ट में आप लोगों को इसका यह बताऊंगे कि मैंने इसको कैसे बनाना और कैसे लगाना है वैसे तो मैंने पिछली बहुत सारी वीडियो में मैंने यह पॉमपम बनाना बता चुकी हूं लेकिन फिर मैं बता रही हूं आप लोगों को कि इसमें हमने कैसे लगाना है जब मैंने यहां से इसका ज्वाइंट किया था तो जो हमारी ये धारिया है तो यहां से मैंने काउंट कर लिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ या दस दस छोड़के मैंने इसको बांद दिया यहां पर अंदर से तीक है अब हम इसका दूसरा वाला इधर लगाने के लिए बनाएंगे तीक है अगर आप बांद र इसका बांध सकते 17B आ Re Raymond ने यहांने के लिए यहां पर है एतना से कम शेको बहुआ है यहां यहां पर यह क्रिपल उन कर ट्रवर्यूल कर बूर्ए लिया है तिकर और एक मैंने यह पेन ले लिया है और जो मैंने पॉम-पॉम बनाया है यह मैंने बीस मीटर का 20-20 मीटर के टुकड़े कर लिया हूँ तो आयसे हमने इसको इसके उपर रख के ऐसे देखे यह इसे ही लपीड़ते जाना यह देखे ऐसे जितना हमारा ये लंबा है उतना ही हमने लंबा लपेटना इसके उपर अगर लपेटेंगे तो वो ज्यादा अच्छा नहीं आता है मैंने तो इस मेथेट से बनाती हूँ अगर आप लोगों के पास कोई और वीदियो और बनाने का तरीका तो आप उससे भी आप बना सकते हैं तो यह देखें मैंने यहाँ पर इसको ऐसे अथी लपेट से जाना है और 20 मीटर के आप दो टुकड़े ऐसे करके पीस ले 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 ज कैसे बन जाते हैं तो ज्यादा काटने की जरूरत नहीं होती है इसको गोल करने के लिए ऐसे बस आपको लपेड़ते जाना है इसको आप लोगों को ऐसे ही इसको लपेड़ते जाना है तो मैं इसको लपेड़ लेती हूँ तो फिर मैं आगे बताती हूँ कि इसको कैसे बां तो देखिए फ्रेंड्स यहां मैंने इसे निकाल लिया है ऐसे करके पेन में क्यों में पेड़ती हूं पैंसिल से भी कर सकते हैं क्योंकि यह ना चिकना रहता है थोड़ा सा इसमें फिथल जाता बड़ी असानी से बाहर को निकल जाता है यह तो यह देखिए अब हमने यहां सब्सक्राइब बांध लेना है कफ के बांध लेंगे हां यह अब हम इससे ऐसे करके मदma है 1989 लेना हैं ऑर जिसे कि यहाला है हमारा है से शीक्राद से बिफ Woran Cup अब करें दो मिक कर सकते कंआ कि तो फिशिदा चिदा सा बना हुआ है और यह ज्यादा ठोस बना हुआ है इसमें ज्यादा उन है इसलिए ज्याडा लपेटा हुआ है तो इसमें मेरे पास पूंध नहीं ती तो तो यह उन थी उसको मैंने ब्राबर कर लिया था ठीक है और इसमें भी मेरी जिए थोड़ी सी उन बच्ची देखी तो कंप्लीट होका है बस यह लग गया है और यह मैंने बनाई ही लिया आप लोगों के सामने और यह वली उन थोड़ी सी यह चार पांच पांच ग्राम मेरे पास बच्च ग्राम में से हैं और मैंने सचा था कि थोड़ा यह बड़ा बनुए लेकिन यह थो 19-20 का ही फरक इसमें देखी में आपके बता देखी स्कूल पर रखके देखी है कोई खास बड़ा नहीं है जैसे यह 91 फंदों का हो ना वन हैंडर्स थ्री फंदों का एक सो त देखिए ज्यादा फरक नहीं है इसमें यह 58 सलाइयों की है यह वाली नीला जो मैंने बनाया अभी और यह 52 सलाइयों का कुई ज्यादा फरक नहीं लगा मेरे को लग रहा कि मेरी उनकम पड़ जाएगी इसलिए मैंने इतना सा हिस्यों बनाया है अब हम इसे अच्छे से बांध लेते हैं अब इसको अच्छे बांध लेना है इसके तो इसकी ऐसी यह श्येप आजाते हैं यह कम से कम भी दो इंच के करीब इसकी यह है तो बिल्क कुल जैसे यह वाला हमारा शेह दिखाई द है न गीरेनी दिखना चाहिए इसको कक के बांध लेना है ठीक है जो मैं इसको बांध लेती हूं तो फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूं तो देखी मैंने यहां पर कस्के बांध लिया है इसमें मैंने तीन नौट लगा दी है कस्के बांध की आपने अगर लगाना चाहते हैं तो आप और भी कर कस्के तीन या चार भी लगा सकते है आफिके मैंने वहोट कस्ते से बांद दिया है , अब इसको पकड़ के रखेंग़ से वाले को और यहां से 4 तरफ से हमने इसको कटिंग कर देनी है तुमारोब से जिससे हमने बांदा था जिस थ्रड से इसको तो यहां से चारों तरफ हम घुमाते हुए इसको काट देंगे ऐसे करके इसकी कटिंग कर लेते हैं अचे तो देखे अब हमने इसको काट लिया है अब इसकी हमने राउंड में इसकी गोल बिलकुश शेप देनी है तो इसको अब हम धीरे धीरे इसको कटिंग कर लेते हैं कि यह देखे ऐसे हमने कारते करते इसको राउंड शेप में बिलकुल बॉल की तरह हमने जैसे गिंदी का फूल होता है ऐसे मैंने इसे बना लेना हम लोंको इसे थोड़ा-थोड़ा काटेंगे देख लेंगे कहां से हमारी थोड़ी ज्यादा ओपर को भरी वही दिखाई द तो इसको मैं ऐसे ही काट के गोल ऐसा कर लेता है यह बिलकुल बना हुआ है ऐसे ही काट लेना हम तो देखी friends मैंने यहां पर इसकी cutting करके। हम एसे हलके हां से को काटते जाने means 되지 जहां भी हमें दिखे जर्म साओं को गोल करते जाना सार बिल्कुल गोल गींदे की फूल की तरह हमने इसको बना लेना आई कि अब पर यह पीला कलर होता तो ळिलगे लिद्री के फूल से पर यह था था है तो यह जैसे बन गए है कोई भी इसमें से बड़ा छोटा ने नजरा रहा हुए तो अब हम इसको लगाना टार कर लेते हैं कि कैसे लगाना है तब तब से पहले से हम इसे हटा लेते हैं इसको जो यह हमारा कटी हुई और यह थोड़ी से थ्रणकों काट लेते हैं हाँ पर जिससे हमने को बाना था थोड़ा दूंझों इसको काट लिया है ऐए कि अ अब यह देखिए दोनों सिलाईयों के मिलाते जैसे यह वाली सिलाई और इधर की सिलाई को मिलाते वैसे दोनों यह से करके और जहां से हमने यहां जितनी दूरी पर मैं लगाया है उतनी ही हमने इधर लगा लेना अब यहां से गिन लेंगे यह देखिए एक दो तिन चार पा पखड़ा हुआ था और यहां से हमने इसको अंदर डाल देना है अगर आप सुई की तहता या क्रोशिय की तहता से डाल सकते हैं तो डाले ने इसे भी डिल जाता है बड़ी असानी से देखे में एक डाल के दिखा दिखे एसे फोड़ा से ऐसे होल कर लेना इसमें ऐसे यहां पड़ा है ठीक है कि और दूसरा जो निकालना है वह थोड़ा से एक फारी हटा के इस फ्लाई हटा के तो हमनें ऐसे ही यहां पर डालना है यहां पर डालना है तब यह ने यहां पर हमने अधर ना यह वाला यह न 소개 आरिया यहां यह Vict ignored औल दालना है और यहां गेन aby आ ऐसे डाल लिया है ठीक है देखिए एक सलाई इधर ऊपर एक सलाई इसके नीचे अब यहां से हमने बांद देना है दो तिर नॉट लगा के हमने इसके बांद देना है आप किसके बांद देशको जिसके ऐसे हमने बांद लिया है और बची हुई त्रड को आप करोशी की सहता के अंदर को डाल दें ठीक है इसको आप डाल सकते है बिल्कु सेम ऐसी ही कैब बन गी जैसी मैंने ये पहले बनाई थी फिर बाद में मैंने ये पहले मैंने बना के देखी फिर मैंने अब लोगं को इसमें बना के दिखाया है पूरा के अंदर के बना के जाइब है तो दोस्तों अगर आज की वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो तब तक के लिए बाइ बाइ नेस्ट वीडियो में फिर मिलेंगे थैंक यू